So hey guys, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों मैं हूं नजरुल रजा और आप देख रहे हैं आपका अपना ही चैनल Nashrin Electric Tech. तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है सीजन हमारी स्टार्ट होने वाली है और दोस्तों हमने यहाँ पे काफ़ी सारी यहाँ पे कॉपर की भी वायर और Aluminium की भी वायर खरीदा है, यानी कि पंखे रिवाइंड करने के लिए, मोटर को रिवाइंड करने के लिए यहाँ पे जो सारा हमने यहाँ पे जो वायर खरीदा है और हमारी उधर भी यहाँ पे जो काफ़ी सारी वायर रखी हुई है। आपको मैं बताने वाला हूँ Aluminium वायर की रेट हमारी अभी क्या चल रही है और कॉपर वायर की हमारी रेट अभी क्या चल रही है, यानी कि 35 नंबर, 36 नंबर और यहाँ पे 34 नंबर और यहाँ पे Aluminium में 30, 31, 32, 34 यहाँ पे सारा का मैं आपको जो है रेट एक्यूरेट यहाँ पे जो है बताने वाला हूँ। जो मुझे रेट लगा है आपको मैं वही बताऊंगा, यानी कि आपको मैं यहाँ पे रिटेलर रेट बताने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों मैं कहीं से वायर खरीदा हूँ, मैं होलसेलर यहाँ पे नहीं करता हूँ, मैं खुद दोस्तों कहीं अलग से खरीद के लाता हूँ। और आपको मैं यहाँ पे ये भी बताने वाला हूँ कि Ceiling fan को रिवाइंड करने के लिए दोस्तों कौन सी वायर हमारे लिए बेस्ट होगी, यानी कि काफ़ी अच्छी खासी यहाँ पे जो रन भी करे और वायर की लाइफ भी दोस्तों वो हमारी काफ़ी ज़्यादा हो और रिवाइंडिंग में भी हमें यहाँ पे जो कोई भी दिक्कत ना आए, यानी कि वायर तोड़ने की दोस्तों समस्या आप जानते ही होंगे कि आती ही आती है। तो दोस्तों जो मैं आपको वायर बताऊंगा, अगर आप उस वायर को यूज करके देखते हैं तो मैं गारंटी देता हूं दोस्तों 100 में 100% आपको ये वायर पसंद आने वाली है। तो वो कौन सी वायर होने वाली है, क्या क्वालिटी है, आगे आपको मैं बताने वाला हूँ। करंट में अभी जो हमारी वायर की रेट चल रही है वो हमारी क्या चल रही है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं, अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आती है ना तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और साथ में जो बंदे चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि न्यू लेटेस्ट हमारी जो भी आने वाली वीडियो होगी आप लोग को जल्द देखने को मिले। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी जो है 30 नंबर की वायर है, यानी कि Aluminium में दोस्तों हमारी ये 30 नंबर की वायर है और ये हमारी जो है 2 किलो से ऊपर की वायर है, यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हो 2 किलो 595 ग्राम की वायर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारी जो है 31 नंबर की वायर है Aluminium में, ये हमारी 31 नंबर की Aluminium वायर है। और यहीं पे देख सकते हो आप ये हमारी जो है 34 नंबर की Aluminium वायर है, यानी कि हमारे यहाँ पे ये Aluminium वायर है। और यहाँ पे देख सकते हो ये हमारी 29 नंबर की है, ये हमारी 32 नंबर की है, यानी कि जो हमारी करंट जो हमारी लगती है वायर दोस्तों हमने यहाँ पे जो सारा वायर यहाँ पे जो मंगाया है। तो अब देखिए यहाँ पे Aluminium की मैं बात करता हूँ। देखिए ये जो हमारी वायर दोस्तों ये हमारी पोलीविन कंपनी की है, यानी कि आप देख सकते हो यहाँ पे पोलीविन लिखा गया। मैं यहाँ पे जो है इस वायर को 3 साल से यूज कर रहा हूँ और काफ़ी अच्छी क्वालिटी की वायर है दोस्तों, यहाँ पूरी तरह से नरम वायर है। और इसी से दोस्तों यहाँ पे मैं जो पंखा का रिवाइंड करता हूँ, फराटा पंखा हो या दोस्तों हमारी जो है कूलर मोटर हो, कोई भी इसी से मैं यहाँ पे रिवाइंड करता हूँ। और टेबल पंखा को दोस्तों मैं 34 नंबर की वायर से रिवाइंड करता हूँ। ये भी देख सकते हो ये हमारी जो है पोलीविन कंपनी की है। और यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे 31 भी है, ये भी हमारी जो पोलीविन कंपनी के है। दोस्तों यहाँ पे जो हमारी तीनों रिला है, इस तीनों रिला का जो अभी रेट हमारी चल रही है यानी कि केजी के हिसाब से वो हमारी जो है 500 का केजी मिल रहा है, यानी कि 1 किलो अगर इस वायर को आप लेते हो तो ये आपको पड़ने वाली है दोस्तों 500 रुपया का 1 केजी। यानी कि अभी जो है इस वायर की जो रेट चल रही है यानी कि पोलीविन की, वो हमारी जो है 500 रुपये किलो मिल रही है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी की वायर है। वायर में आपको जो कोई भी शिकायत नहीं आने वाली है। अब देखिए आपको मैं बताता हूँ, अब देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारी जो 29 नंबर की वायर है और दोस्तों इसकी जो हमारी कंपनी है SWP। और दोस्तों हमें जो 29 नंबर की जो रेट लगे दोस्तों वो हमारे जो 480 रुपये किलो लगे, यानी कि कंपनी की ले रहे हो तो इस टाइम अभी हमें जो रेट लगा है दोस्तों वो हमारी जो 480 रुपये किलो दोस्तों हमारी यहाँ पे जो ये वायर लगी है, यानी कि 1 किलो की दाम हमारी यहाँ पे जो 480 रुपया लगी है। यहीं पे दोस्तों आप देख सकते हो ये हमारी जो 32 नंबर की है और ये दोस्तों हमारी HRP gold company की वायर है। ये भी वायर दोस्तों हमारी काफ़ी अच्छी है और यहाँ पे काफ़ी नरम भी है, यानी कि अच्छी क्वालिटी की ये भी हमारी जो है वायर है। तो दोस्तों इस वायर का भी रेट हमें जो है लगी है दोस्तों 1 किलो का 480 रुपये किलो, यानी कि 1 किलो आप वायर लेते हो दोस्तों तो यहाँ पे इस वायर का भी आपको जो है 480 रुपये यहाँ पे जो है किलो यहाँ पे जो है लग रही है। और यहाँ पे सस्ता भी है, यानी कि 395 भी मिल रही है, 400 का किलो भी मिल रही है, 430 का भी मिल रही है, यानी कि हर तरह की आपको जो रेट मिल जाएगी। वो डिपेंड करता है दोस्तों आपकी वायर पे, यानी कि आप किस टाइप की वायर ले रहे हो। लोकल वायर लोगे तो यहाँ पे कम प्राइस पड़ने वाली है और अच्छी क्वालिटी की वायर लोगे तो यहाँ पे जो थोड़ा सा दाम ज़्यादा पड़ने वाली है। तो यहाँ पे कंडीशन जो होती है दोस्तों यहाँ पे वायर पे होती है, आपकी वायर पे डिपेंड करता है प्राइस। तो यहाँ पे ये हमारी जो लोकल भी नहीं है और काफ़ी हैवी भी नहीं है, यानी कि मीडियम में है और काफ़ी अच्छी यहाँ पे ये वायर है। अब देखिए हमारी Aluminium की तो यहाँ पे बात बता दी है, यानी कि 32, 34, 31 और यहाँ पे जो 29 सभी का हमने यहाँ पे जो है 30 सभी का यहाँ पे जो है रेट बता दिया है। अब देखिए अब बात आती है हमारे यहाँ पे कॉपर की। तो यहाँ पे देख सकते हो ये हमारी जो 35 नंबर की रिला है और ये हमारी जो 4 किलो की रिला है, एक हमारी 4 किलो की है, 35 नंबर की 4 किलो की रिला है। और ये देख सकते हो सभी हमारे यहाँ पे जो है दो दो रिला लिया है। और ये देख सकते हो हमारी जो 36 नंबर की वायर है, 36 नंबर की ये हमारी जो है वायर है। दोस्तों इसी वायर से मैं यहाँ पे जो है Ceiling fan को रिवाइंड करता हूँ और आप देख सकते हो इसकी जो हमारी कंपनी है दोस्तों वो हमारी मेटलेक्स कंपनी की है, यानी कि ये जो हमारी वायर है दोस्तों वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की वायर है। और इसी वायर से 3 साल से पंखे को रिवाइंड कर रहा हूँ, काफ़ी अच्छी यहाँ पे जो रिस्पॉन्स दे रही है। हमने यहाँ पे जो काफ़ी कंपनी की वायर यूज किया, बट वहाँ पे हमें ये चीज़ देखने को मिल रही थी कि हमारी जो टर्न होती है वो ज़्यादा नहीं हट रही थी, यानी कि स्लॉट में दोस्तों ज़्यादा टर्न यहाँ पे नहीं जा रही थी। अगर दोस्तों हमारी वायर जो होती है वो हार्ड होगी तो हमारी टर्न इसमें जो है स्लॉट में कम हटने वाली है। तो इस कंपनी से मैं रिवाइंड करता हूँ दोस्तों तो यहाँ पे मैं काफ़ी सारी टर्न भी डाल देता हूँ, तो यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं होती है, आसानी से दोस्तों यहाँ पे जो है टर्न यहाँ पे जो अट जाती है बिल्कुल। यहाँ पे जो हमारी मेटलेक्स कंपनी की वायर है दोस्तों ये हमारी जो नरम है, यानी कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी की वायर है। जितना तारीफ कर लो दोस्तों उतना दोस्तों यहाँ पे कम है।
अगर दोस्तों इसकी वायर को आप जो है छुओगे यानी कि आपको यहाँ पे जो है ऑयल पन यहाँ पे जो है नजर आएगी, यानी कि इसके तार पे दोस्तों आपका जो ऑयल भी लगाई जाती है ताकि हमारी यहाँ पे वायर तोड़ने की समस्या ना आए। काफ़ी अच्छी चलती है दोस्तों मशीन पे ये हमारी वायर।
दोस्तों मैं इस कंपनी का मैं प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, ये मुझे वायर जो है काफ़ी अच्छी लगी, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। आप भी एक बार इस कंपनी की वायर को यूज कीजिएगा, यानी कि Ceiling fan को रिवाइंड करने के लिए, और 100% मैं आपको गारंटी देता हूँ ये वायर आपको पसंद आने वाली है। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। और इसका अगर प्राइस की बात की जाए तो 1000 रुपये किलो दोस्तों हमारे यहाँ पे जो है ये 35 और 36 नंबर की वायर हमें जो मिल रही है, यानी कि
35-36 की जो अभी रेट हमारी चल रही है दोस्तों मेटलेक्स की, ये हमारी जो है 1000 रुपये किलो है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी की वायर है। तो आप लोग भी बताना दोस्तों आपके इधर यहाँ पे एल्यूमिनियम प्लस कॉपर की जो रेट अभी चल रही है दोस्तों वो आपकी क्या चल रही है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। सभी का रेट हमें यह कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। तो दोस्तों ये थी कुछ इसकी जानकारी, यानी कि लेटेस्ट जो हमारी प्राइस लगी है वायर की वो हमारी कुछ इस तरह से है। उम्मीद है दोस्तों ये जानकारी आप लोग को पसंद जरूर आएगी। सो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और साथ में जो बंदे चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए ताकि न्यू लेटेस्ट हमारी जो भी आने वाली वीडियो होगी आप लोग को जल्द देखने को मिले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई वीडियो किसी नई फोल के साथ। तब तक के लिए अलविदा और टेक केयर, बाय बाय।